Hello student, सब सभी को आपके अपने प्यारे channel conceptual study with Ritesh में एक बार पुनः स्वागत है। और आज की इस वीडियो में students A C two English का जो आपका चैप्टर एट है, यूनिट वन का last chapter students stopping by the woods, इसको इस चैप्टर में कंप्लीट करवाने वाले हैं। इसमें जो स्टूडेंट्स एक ट्रेवलर है जो कि जाता है जंगल में और वो रुक जाता है। उसका घोड़ा सोचने लगता है क्यों रुका मेरा मालिक, और स्टूडेंट्स वो और क्या क्या बताता है अपने बारे में, और उसको कहाँ जाना होता है और क्या कुछ देखता है वो उस जंगल में, उसके बारे में इस चैप्टर में मेनली बताएंगे। तो स्टूडेंट्स पूरा वीडियो को देखिएगा और चैनल में नए होंगे तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि चैनल आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं सबसे पहले स्टॉपिंग बाय the woods, इसका मतलब क्या है। स्टॉपिंग बाय the woods का मतलब क्या है, देखिए जंगल के पास रुकना, ठीक है। वुड्स का मतलब जंगल है, ठीक है। स्टॉपिंग यानी कि रुकना, ठीक है। तो स्टॉपिंग बाय the woods यानी कि जंगल के पास रुकना। Whose woods these are I think I know, बोल रहा है कि क्या ये जो पेड़ पौधे हैं या फिर जंगल है वो क्या सोच रहे हैं, मतलब मैं क्या सोच रहा हूँ ये क्या जानते हैं, नहीं जानते हैं, ठीक है। His house is in the village thought, तो यानी कि मैं यहाँ रुका हूँ, मैं जिसके जंगल में रुका हूँ उसका मालिक को भी नहीं पता कि मैं यहाँ रुका हूँ। कुछ अजीब टाइप का। देखिए एक ट्रेवलर जा रहा था रास्ते में, रास्ते में जाते जाते क्या हुआ, एक जंगल आया। जंगल के जंगल कैसा था पता है, जंगल में जो सो बर्फीले पूरा एकदम बर्फ़ गिर रहा था, ठीक है। और पेड़ पौधा जानते ही होंगे किस तरह के रहते हैं, ठीक है, इस तरह से रहते हैं पेड़ पौधा पूरा एकदम, ठीक है सर। पूरा बर्फ़ वगैरह गिर रहा था, ठीक है। वो घोड़ा में जा रहा था, तो घोड़ा में जा रहा था तो देखा और इतना सुंदर उसको लगा कि वहाँ रुक गया और रुक गया और वो चारों तरफ के हरियाली को देखने लगा और घोड़ा को बोला रुको, तो घोड़ा रुक गया, ठीक है। अब घोड़ा खुद नहीं समझ पा रहा है कि मेरा मालिक क्यों रुका। वो चीज़ को कौन सोच रहा है, उसका मालिक। उसका मालिक सोच रहा है कि मेरा घोड़ा को नहीं पता होगा कि मैं क्यों रुका हूँ, इस जंगल के मालिक को भी नहीं पता होगा कि मैं यहाँ रुका हूँ, इस जंगल को भी नहीं पता होगा कि मैं यहाँ रुका क्यों हूँ, मैं देख क्यों रहा हूँ, ठीक है। कुछ पागल टाइप का इंसान था, ठीक है। तो आप लोग को ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है कि ऐसा क्यों सोच रहा था। तो इसका भी मतलब है, इसका मतलब अभी बताएंगे, ठीक है। तो देखिए जो है सो रुका बीच जंगल में और जो है सो चारों तरफ की हरियाली को देखने लगा। हरियाली क्या देखता, बर्फ गिर रहा था उसके ऊपर में, ठीक है। और इसी तरह से आगे देखिए, he will not see me stopping here, he will not see me stopping here, उसको मतलब देखने का ही मन कर रहा था, स्टॉप होने का मन ही, मतलब देखने के लिए ही वो रुका था, ठीक है। To watch his woods fill up with snow, जो है सो से बर्फ जो है सो उसको पूरा फील कर रहा था, यानी कि बर्फ गिर रहा था उस पर पूरा जोर से, ठीक है। My little horse must think it queer, queer, यानी कि देखिए उसका वो सोच रहा था उसका मालिक, यानी कि जो जा रहा था ट्रेवलर, वो सोच रहा था कि देखो मेरा घोड़ा को भी नहीं पता होगा कि उसका मालिक क्यों रुका हुआ है, घोड़ा को लग रहा होगा कि वो क्या गलती किया है जो मारने के लिए उसका मालिक उसको रोका, ठीक है। इस तरह से to stop without a farm house near, बोला कि बगल में तो कोई फार्म हाउस भी नहीं है, यानी कि घोड़ा के रखने का व्यवस्था भी नहीं है कि यहाँ पर रोका कि फार्म हाउस में ले जाकर मालिक घुसा देगा, इस तरह से, ठीक है। Between the woods and frozen lake, यानी देखिए एक तरह से फ्रोजन लेक की तरह हो गया था, बर्फीले झीलों की तरह हो गया था, ठीक है, पूरा जंगल टाइप एकदम। The darkest evening of the year, वो जो है सो डार्केस्ट इवनिंग था पूरा ईयर का। He gives his harness bells a shake, देखिए उसके घोड़े के गर्दन में एक बेल था, बेल यानी कि घंटी था वो जो बजता था, ठीक है, और घंटी को हिला हिला के वो बोलता था मालिक से कि मालिक आप क्यों रोके हैं, इस तरह से, ठीक है। To ask if there is some mistake, बोला घोड़ा में अच्छा घंटी हिला हिला बोला कि मालिक मैं क्या कुछ गलती किया हूँ क्या, आप रोके हैं हमको मारने के लिए क्या, इस तरह से, ठीक है, घंटी को हिला हिला के बात किया। The only other sounds the swing और स्वीप, तो इस तरह से आया। To e of easy wind and downy flake, तो थोड़ा थोड़ा हवा चल रहा था, ठीक है, easy wind and downy flake, तो इस तरह से इस जो जिस जिसके बारे में आपको नहीं पता होगा उसका हिंदी कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए आगे, the woods are lovely, जितने भी जंगल थे बहुत ही ज़्यादा लवली प्यारे थे, डार्क एंड डीप थे, ठीक है, बहुत ही अच्छा दिख रहे थे। But I have promises to keep, उसका रहने का मन था and miles to go before I sleep, but and miles to go before I sleep, उसका रुकने का मन था, उसको देखने का मन था, उसका इस हरियाली का मज़ा लेने का मन था, लेकिन उसका जो सो गंतव्य स्थान यहाँ पर मंजिल में पहुँचना बहुत ज़रूरी था, ठीक है, उसका देर हो रहा था, इसलिए उसका जो है सो मंजिल ज़बरदस्ती खींचने लगा। तो कहने का मतलब ये है कि आजकल के बच्चों को जो देखने का मन करता है और जिसमें मज़ा आता है, जैसे बहुत सारी चीज़ों में, ठीक है, और अच्छा लगता है जो चीज़, उसको जो है सो वो देख नहीं पाता बढ़िया से, क्योंकि उसका जो जो उसका जो नियम है उसका घर का, वो खींचता है कि तुमको वहाँ पहुँचना है, पहुँचना पड़ेगा, ठीक है, इस तरह से, यानी कि उसका जो एक मन में टेंशन लगा रहता है हर एक आदमी को कि हमको यहाँ पहुँचना है, इस वजह से इस हरियाली को, खूबसूरती को नहीं देख पाता है। अब आगे देखिए हम इस हिंदी को भी पढ़ते हैं ताकि और अच्छा समझ में आ सके। जंगल के पास रुकना, यानी जंगल के पास रुका है, कौन रुका है, तो यात्री रुका है, घोड़ घोड़सवारी रुका है। मुझे लगता है कि मैं जानता हूँ कि ये जंगल किसके हैं, उसको लग रहा है, वो जो घोड़सवार है उसको लग रहा है कि बोल रहा है कि मुझे लगता है कि मैं जानता हूँ कि ये जंगल किसका है, लेकिन उसको पता नहीं है, लेकिन उसको लगता है और जानता है कि ये जंगल किसके हैं, ठीक है।
हालांकि उसका घर गांव में है, वो बोला कि जिसका भी जंगल होगा उसका घर ज़रूर गांव में होगा और मुझे यहाँ रुकते हुए नहीं देखेगा, वो देख भी नहीं पाएगा कि मैं यहाँ रुका हुआ हूँ, ठीक है। उसके जंगल को बर्फ़ से भरते हुए देखने के लिए, उसका जो जंगल में बर्फ़ भर रहा है वो मैं देखने के लिए यहाँ रुका हुआ हूँ, सो उस मालिक को, उस जंगल के मालिक को नहीं पता चलेगा, ठीक है। मेरे छोटे घोड़े को यह अजीब लग रहा होगा, उसका घोड़ा को भी अजीब लग रहा होगा कि बिना किसी फार्म हाउस के रुकना, यानी कि उसको लग रहा होगा कि यहाँ तो फार्म हाउस भी नहीं है, फार्म हाउस भी नहीं है तो मैं क्यों रुका हूँ, ठीक है। जंगल और जमी हुई झील के बीच, जंगल है और जमी हुई झील है उसके बीच में साल की सबसे अंधेरी शाम है। वह अपने हार्नेस की घंटियों को हिलाता है, यानी कि घोड़ा, ठीक है, यह पूछने के लिए कि क्या कोई गलती है। वो घोड़ा पूछता है कि क्या मेरी कोई गलती है जो आप रुके हैं। केवल दूसरी आवाज़ है, ठीक है, आरामदायक हवा और कोमल परत की, बहुत ही अच्छा लगा उसको वहाँ, ठीक है। जंगल सुंदर, अंधेरा और गहरा है, बहुत मज़ा आ रहा था। लेकिन मुझे वादे निभाने हैं, यानी कि जो चीज़ के लिए जाना है वो चीज़ निभाना है उसको, और सोने से पहले मुझे मीलों चलना है। बोला कि सोना नहीं है अभी हमको, अभी हमको चलना है, ठीक है, मंजिल तक पहुंचना है। तो सोने से पहले उनको मीलों तक चलना है, और सोने से पहले मुझे मीलों चलना है। उसका जो ये वादा ये निभाने का, सक्सेसफुल का जो उसका सक्सेस करने का एक जो ये है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। देखिए इससे एक तरह से ये शिक्षा ले सकते हैं कि अगर हम लोग कहीं मंजिल में जाना चाहते हैं, यानी कि कोई कुछ बनना चाहते हैं, कोई कुछ पढ़ना चाहते हैं, तो उसके बीच में बहुत खूबसूरत चीज़ आएंगी, वो अपने तरफ अट्रैक्ट भी करेंगी, लेकिन आपको अट्रैक्ट नहीं होना है, आपको चलते रहना अपने मंजिल तक पहुंचने के लिए, ठीक है। ये तो एक शिक्षा मिल गया आप लोग को। और दूसरा चीज़ ये कि जो है सो आपका जो वादा है, किसी को किया गया वादा, वो आपको आपके आपको बेचैन कर सकता है। मतलब कि आप जहाँ भी कुछ बढ़िया चीज़ देखने लगेंगे तो जो है सो आपको अपनी तरफ खींचने लगेगा कि हाँ, एक टेंशन माइंड में रहेगा कि हाँ हमको यहाँ तक पहुँचना है, ठीक है। इसका कौन सा चीज़ लिखिएगा अभी आप बताएंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन आंसर इसमें किया हुआ है, तो I hope सारा समझ में आया होगा। समझ में यही आया होगा कि मन की शांति को भंग करके हम लोग को मंजिल तक पहुंचना है। चारों तरफ खूबसूरत दिखेगा तो भी हम लोग को रुकना नहीं है, ठीक है। जैसा कहता है ना, वीर तुम रुको नहीं धीर तुम डटो वहीं, इस तरह से, ठीक है। वीर तुम डरो नहीं धीर तुम डटो वहीं, सामने पहाड़ हो सिंह की दहाड़ो, वही वाला हाल, ठीक है। कितने भी खूबसूरत चीज़ें आएंगी, बहुत सारे लोग जो है सो इसी तरह अट्रैक्ट होकर अपने मंजिल तक नहीं पहुंच पाते, तो उस तरह से नहीं अपना जो है सो पहुंचना है, ठीक है। उसके लिए चाहे खूबसूरत चीज़ों को देखना क्यों नहीं छोड़ देना पड़े, इस तरह से। इसका कुछ भी और भी पॉइंट ऑफ व्यू हो सकते हैं, लेकिन मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू को बताएं, बाकी आंसर में आप लोगों को पता चल ही जाएगा। How is wood different from forest, एकदम जंगल से वुड्स किस प्रकार डिफरेंट है। A forest comprises of vast expanses और diverse vegetation, water bodies and multitudes of living creatures that thrive. इसको हिंदी करके आप लोग आराम से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। हम क्वेश्चन पढ़ दे रहे हैं ताकि आप लोग को समझ में आए। Where does the rider stop, कहाँ पर जो सो राइडर रुकता है, ठीक है। अब आगे देखिए, why does he stop, वह क्यों रुकता है, ठीक है। He will not see me stopping here, what does this expression mean. वो बोला कि he will not see me stopping here, यहाँ मैं रुकूँ रुका हूँ, कोई नहीं देख सकता मेरे को, इस तरह से, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हो सकता है। Why does the horse give his harness bells a shake, देखिए इसका मतलब ऐसा भी है स्टूडेंट्स की बहुत सारे लड़के होते हैं कि जो है सो गलत तरीके से बहुत कुछ करते रहते हैं, ठीक है। तो उनको लगता है कि यहाँ तो मेरे को कोई नहीं देख सकता है, जिसका ये जंगल है वो भी नहीं देख सकता है, ठीक है। कहने का मतलब है स्टूडेंट्स कि बहुत सारे लोग गलत करते हैं और उनको पता है कि यहाँ का तो देख ही नहीं सकता है, ठीक है, मेरे को कोई नहीं देख सकता है, मैं कुछ भी करूँ, ठीक है, मैं खूबसूरती को देख रहा हूँ इस तरह से। लेकिन उसका जो वादा एक तरह से वो खींच रहा है, यानी कि अपनी सफलता उसको खींच रहा है, ठीक है। तो और सफलता के तरफ ही जाना चाहिए, ये कहना है, ठीक है। अब आगे देखिए क्या है। Why does the horse give his harness bells a shake, तो उसका जो हार्नेस बेल्स यानी कि जो उसका घंटी है वो क्या बता रहा है। हम्म वो बोल रहा है कि हाँ कि यहाँ पर सामने तो कोई फार्म हाउस नहीं है, इस तरह से, या मैंने कुछ गलती किया है क्या, इस तरह से। What is the only other sound besides that of harness bells, इसके अलावा भी कुछ अदर साउंड आ रहे थे तो हवा वगैरह का आ रहा था। No other soul was present in the woods that evening beside the author and his horse, इस तरह से। तो ये आंसर को पढ़ लेना आप लोग को, बढ़िया आंसर दिया, ठीक है। Why does the poet use the expressions dark deep darkest, तो इस शब्द का प्रयोग क्यों किया है, ठीक है, तो पढ़ लेना इसको। How do the speaker, the owner of the woods and the horse react to the beauties of nature, तो नेचर का जो है सो किस तरह से वो रिएक्ट किया है, ठीक है। आगे देखिए, what picture of natural beauty do you get from the poem, what picture of natural beauty do you get from the poem, तो the poem depicts a beautiful evening in the wood woods near a remote village. तो क्वेश्चन कहने का मतलब एक है कि इस जो ब्यूटी है उसको आप किस तरह से आप कर सकते हैं। In the final stanza the speaker says that he is not you yet ready to sleep, अभी तक वो सोने के लिए तैयार नहीं है, अभी उसको मंजिल तक पहुंचना है। What has he to do before he can take rest, अपना काम करने के बाद ही वो रेस्ट लेगा, ठीक है।
What does the expression the darkest evening of the year suggest? Do, does it mean the longest night of the year or the most depressing state of his mind? Give a re reasoned answer. तो इसका आंसर देना है कि उसका जीवन अंधेरे में है या फिर जो अंधेरा हो रहा है उसका बात कर रहा है। A four line stanza is called a quatrain. How many quatrains are there in a in the poem? तो बोल रहा है the poem contains sixteen lines, sixteen divided by four gives four, so there are four quatrains in the poem. तो आप लोग समझ लीजिएगा, जिसका मतलब नहीं पता चला हिंदी कर लीजिएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स ये मेन चीज़ आपको समझ में आ गया, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप लोग को भी मंजिल तक पहुंचना है, बीच में कितने भी ब्यूटी वाली चीज़ आ जाए, ठीक है, आपको रुकना नहीं है, ठीक है। कुछ बार बहुत बार बहुत सारे लोग रुक जाते हैं, ठीक है, जिस तरह से अभी ये रुक गया था और घोड़ा पूछने लगा क्यों रुका, मैंने कुछ गलती किया कि दूसरों दूसरे लोग सोचने लगते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है अपने मंजिल को प्राप्त करना, इसका कोई दूसरा भी साइड अगर है, आपको लग रहा है तो आप लिख सकते हैं, क्योंकि ये पोएम है, ठीक है। बाकी आंसर पढ़ने के बाद आपको सारा क्लियर हो ही जाएगा। और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें आएंगे। और इसका अगर नोट्स वगैरह पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप लोग फिफ्टी रुपीज़ लगा के मेरे प्राइवेट ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। A C three English A C two English का स्पेशल एक ग्रुप बना है, ठीक है। तो उसमें गेस्ट पेपर वगैरह वहाँ सारा कुछ मिल जाएगा, तो आप लोग जरूर से ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और thanks for watching, फिर मिलेंगे नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो जय हिंद, वंदे मातरम।